पेंशनर्स की मांगों की पूर्ति हेतु 4 मार्च को धरना प्रदर्शन उपरांत ज्ञापन सौंपे जाने की मांग को लेकर धरना प्रदर्शन कर मुख्यमंत्री के नाम ज्ञापन सौंपा गया।
भारतीय राज्य पेंशनर्स महासंघ chattisgarh प्रदेश के आह्वान पर प्रदेश के पेंशनर्स ने अपनी जायज मांगों के समर्थन में सोमवार को durg के हिंदी भवन के सामने शांतिपूर्ण प्रदर्शन कर पैदल रैली निकाली और जिला कलेक्टर पहुँच मुख्यमंत्री विष्णुदेव साय के नाम ज्ञापन सौंपा। गौरतलब है कि अपनी प्रमुख दो मांगों को लेकर लगातार कई वर्षों से पेंशनर महासंघ केंद्र और राज्य सरकार से गुहार लगा रही है। बावजूद इसके अब तक कोई ठोस कार्रवाई न कर राज्य सरकार सिर्फ टाल मटोल कर रही है। यही नहीं, ज्ञापन देने पहुँचे पेंशनर्स महासंघ के पदाधिकारियों ने बताया कि भाजपा सरकार द्वारा अपने घोषणा पत्र में पेंशनरों की मांग को लेकर पूरा करने का वादा किया था, लेकिन सत्ता में आने के बाद ये भाजपा सरकार भी अपने वादे को भूल जाने का आरोप लगाया। इस संबंध में उन्होंने अपनी प्रतिक्रिया भी व्यक्त की।
महासंघ के द्वारा कई बार ये अवगत कराया गया कि मध्य प्रदेश राज्य पुनर्गठन अधिनियम 2000 की उनहत्तर छः जो उनचास छः तो धारा है, वह पेंशनर के सत्वों को में बाधक बना हुआ है आज तक, और ये तेईस साल से है, आज तक वो बाध्यता जो है वो बनी हुई है। इस बाध्यता को अगर कोई ख़त्म कर दिया जाए तो पेंशनरों को काफ़ी राहत मिलेगी। ये हमारी दूसरी मांग है। इसके पहले भी हम जब आ, सरकार भारतीय जनता पार्टी की नहीं थी और कांग्रेस की सरकार थी, उस समय हम भारतीय जनता पार्टी के उच्च नेताओं से मुलाकात करके अपनी मांगों के बारे में अवगत कराए और उनसे हमको आश्वासन मिला था कि जैसे ही हमारी सरकार आती है, पेंशनर के जितने भी प्रकार की मांगे हैं वो हमारी सरकार आने के तत्काल बाद पूरी कर दी जाएगी। लेकिन जैसे ही ये सरकार का गठन हुआ, आज तक इस संबंध में एक भी माने कोई पत्र जारी नहीं हुआ और न ही किसी भी प्रकार से पेंशनर संघ को आश्वासन प्राप्त हुआ। ये हम ये चाहते हैं कि तत्काल चार परसेंट जो जुलाई 2023 से दे है जो केंद्र सम, के समान, वो महंगाई राहत मिल जाए पेंशनर्स को, और दूसरी यह जो धारा उनचास छः है उसको तत्काल समाप्त किया जाए, विलोपित किया जाए, ताकि मध्य प्रदेश और अपना chattisgarh दोनों के पेंशनर्स को लाभ प्राप्त।
जो सरकार से जुलाई तेईस से हम लोगों का महंगाई चार परसेंट ड्यू है, उसके संबंध में ज्ञापन देने के लिए आए हैं यहाँ, जो कि जुलाई तेईस से ही जारी होना था, नहीं नहीं जारी होने के कारण से हम यहाँ हड़ताल में हैं। हमारे पूरा प्रशासनिक ये जो संघ है सब हड़ताल में है। नहीं, ये समय समय पर हम लोग मांग करते रहे हैं।
हाँ, इस संबंध।
ACN news के लिए durg से नसीम फारूकी की report.